हाई गाईज, वेलकम बेक टू माई चैनल आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं B. SNL के 4G नेटवर्ट के बारे में B. SNL की जो फिलहाल की हाला था है करेंट इसके इस्तिती चल रही है उसके बारे में बात करेंगे बी एसेनल की सैलरी के बारे हम बात करेंगे, जो regular employee हैं और contact पर करेंगें उनकी salary है वो टाइम से नहीं मिल पा रही है, ऐसा क्या कारण है जो उनकी salary बी एसेनल टाइम से नहीं दे पा रहा है, उसकी पूरी बात हम करेंगे इस वीडियो में, पूरी information को inform करेंगे, तो वीडिय अगर चैनल पर पहले बार कि बार करें देख रहा एक है तो आज प्रिडियो को अभी के अभी मैं सब्सक्राइब करें बीडियो को लाइक करने से बुस 이तना फायदा हुता और कुछ सेब्भा मुणाफienza रहा है उनके लिए हमारा कंटेंट लग रहा है तो अच्छा कैने की कोशिस करती हैं हम थोड़ा मोटी वह देहें और आ उतना कि सेली के बारे में बात सबसे पहले BSNR की सेलरी के बारे हम बात करेंगे कि BSNR में जो बरकर्स हैं उनके लिए सेलरी कोहनी दे पार आ है BSNR का सबसे बड़ा मुद्दा विकेवल BSNR का 4G हो चुका है अब हर एक बात में BSNR 4G दे रहा है कि ये काम होगा BSNR 4G होने के बात मतलब कि इसका में मुद्दा 4G ही बना लिया है BSNR के जो बरकर्स हैं BSNR के करमचारी हैं और BSNR के जो MD है CMD कह सकते हैं CMD और MDB कह सकते हैं Management Director और जो हैं PK परवार रवी संकर प्रसाद जी ने पहले भी कहा था कि BSNR की सेलरी मिल पाएगी 4G आएगा तब ही तो एक बात मैं से पूछना सभी से पूछना चाहूँगा कि अगर BSNR का फोरजी अभी नहीं आया एक साल पहले आ जाता तो एक साल पहले सेलरी मिल जाती है अगर एक साल बात आता है तो जो कॉंटेक्ट बरकर हैं उनकी सेलरी का क्या होगा वो जीवित रहेंगे या नहीं रहेंगे मैं इसे बात पूछना चाहता हूं और आप में मुझे बताईए कि कॉंटेक्ट बरकर हैं उनकी लगवक 11-12 महीने की सेलरी इखटे हो गई है अभी तक कोई भी सेलरी का एक फूटा कोड़ा भी नहीं मिला है तो इसमें आप बताईए मुझे कि आपको एसे में कैसा लग रहा है और आपको यह बीडियो पसंद आ हा रही है यह नहीं आ रही है present और एक बात और बताऊं कि पी एसनर की जो क्योंसे दिये जा रही हैれ है और जो बढ़कर हैं उनकी salary नहीं दी जा रही क्योंकि उनकी जो salary है वो regular employee से बहुत ही कम पांच लोग आराम से सभल जाएंगे पांच लोगों की सेलरी दे दी जाएगी एक महीने की सेलरी में कॉंटक्ट बरकर की एक महीने की सेलरी लगवद जादज जादा होती तो दस हार रुपए होती है और जो रेगूरर एंप्रोय हो उसकी 50-60-90 इतनी होती है लगवद तो उसमें ऐसे अगर 50,000 सब की माने ली जाए फिर भी उसमें 5 contact worker समझ जाएंगे अगर एक बार की salary जो regular employer उनकी रोक ली जाए और वो salary contact worker को दे दी जाए तो एक बार में contact worker समझ जाएगा उनको कोई चिंता नहीं रहेगी और जो इस दो महिने के उनकी salary हिटी हो जाएगी फिर उसमें से एक महिने का उनका रोक कर और आगली salary उन्हें देती जाए तो इससे बहुत ही जादा मुनाफ़ा हो सकता है और company में काम भी अच्छा करने लगेंगी जो contact worker है सबसे ज्यादा एक बात बताओं कि सबसे ज्यादा काम होता है तो contact worker पर होता है जो इसके regular employee उन पर कुछ भी इतना काम नहीं होता है कि वो करते ही नहीं है बट उनकी salary time से तो दे दी जाती है लेकिन इनकी salary भी time से नहीं दी जा रही है अब इसमें सबसे बड़ा जो काम चला है बी एसनल 4G भी एसनल 4G लाएंगे यह है वो है बी एसनल का 4G मुझे तो लग रहा है कि इस साल तो आ नहीं सकता क्योंको इस साल आएगा तो कैसे आप आएगा जब तक यह फोर्जी ला पाएगा तब तक जो जीओ है वो 5G ले आएगा और जीओ 5G ले आएगा तो जीओ 5G ले आएगा तो क्या होगा फोर्जी का कोई माने ही नहीं रहेगी जैसे कि फोर्जी जीओ का है इसके 3G है 3G में ऐसा यह रगड का चला है ऐसे ही जब उसका 5G आएगा तो इसका 4G भी रगड कर ही चलेगा कुछ फायदा नहीं है फिर इनके 5G लाने का कोई फायद भी नहीं है तो ऐसा तो होनी सकता कि उनका 5G आए ऐसा तो मतलब कि मुम्किन ही है तो अगली बात करें कि बीएसनल के जो काम है वो क्या चला है अब बीएसनल का फोर्जी का काम चला है कि टेक मेहंदरा कंपनी ने कह दिया है हमारे पास सामान अब बन गया है तैयार हो चु उससे सामान खरीद ले अब बात करें आगे की तो एक इसमें एक काम और चला है कि इसकी जो चला चल संपत्ति है जो इसका कोई यूज नहीं किया जा रहा है जिस संपत्ति का जैसे कोई बील्डिंग पड़ी है बहुत बील्डिंग खंडर हो चुकी है जो खाली मैदान है बी एसनल का लगवा हजारों वीगे के करीब है उसका कोई यूज नहीं उसको बेचने का काम चला है अगर उसे बेजना है जल्दी से जल्दी बेचा जाए जिससे की कंपनी में काम किया जाए तो थोड़ा कंपनी चल सकती है लेकिन ऐसा बी एसनल के लोग कदाब भी नहीं कर रहे हैं केबल डेली के डेली उन्हें न्यूज एक ही देनी है बी एसनल का जो बाहरी पैसा है वो उसे बेचकर ही दिया जाएगा जमीन बेची जाएगी तब इसका जो जो कर्ज है वो तब ही दिया जाएगा ऐसा डेली कहा जाता है डेली पीके परवार जी कहते हैं कि य जाएगा लेकिन ऐसा अभी तक एक भी बार कदम नहीं उठाया है बीएस ना का फोर जी अब तक लग जाता जब कि ये भाजपा सरकार ने थोड़ा इसमें मुट्वेज कर दिया चाइना से इसका सामन आने वाला था तैयार हो चुका था चाइना ने इंडिया पर अटेक किया अटेक किया तो बीस लोग अपने जवान थे वो मारे गए तो इसमें क्या किया गया भारत सरकार ने बस इतना ही किया कि हम आपका कोई सामन नहीं खरीदेंगे आपके जो हमारे इंडिया में एप्स चल रहें टिक टॉक पबजी और भी बहुत हैं उन्हें बंद करेंगे त इससे क्या होता है इससे बस इतना ही होता है कि जो हमारी करेंसी है वो इंडिया से बाहर नहीं जाए लेकिन इंडिया से बाहर करेंसी जा कब रही है टिक टॉक से इंडिया की करेंसी कभी बाहर नहीं गई क्योंकि वो तो गूगल एड़ से कमाता है वो तो इंडिया के किता था कोई गन है वो गन खरीदते थे तो उसमें पैसा देना पड़ता था डारेक्ट लेकिन पब्ची बंद किया यह बहुत ही मतलवी सही काम किया लेकिन टिक टॉक बंद किया उससे कोई इंडिया को नुकसान नहीं था और इतना बड़ा फुल थाइदा भी नहीं था ले इसके जो इंपलौई है वो धंसे काम करें बी आसलार का बी आरस भी नहीं दिया गया लेकिन जो कॉंट्क करना नहीं करते हैं कियोंकि उनके लिए सेलरी कम है उनके लिए बहुत बावट बैसे बावकर हैं लेकिन जो contact worker उनके लिए बहुत काफी है और बहुत salary भी नहीं दी जारी तो इससे contact worker है उनका थोड़ा दिमाग हिल रहा है कि हमें इतना तो पैसा मिल नहीं रहा है फिर भी यह हमको salary दे नहीं रहे है तो इसलिए थोड़ा इसमें गरवर्थ हो गया है इस contact पर करके थोड़ा दिमाग में आ गया है कि हम काम नहीं करेंगे अब काम सब करें मन से तो बहुत जल्दी BSNL चालू हो सकता है ऐसा माना जा रहा है लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है कि BSNL तभी चल पाएगा जब BSNL का 4G आ जाएगा और आप मुझे बताई कि BSNL 4G आ बोक्स में बताईए जानकारी आपको कैसी लगी और जानकारी अच्छी लगी हो तो अभी के भी चैनल को सब्सक्राइब करने थेंक्यो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए वाई अपना खायार राकिए बाई